नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। Vegetarian food stand में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि शिवरात्रि आने वाली है, तो vrat रखते हैं बहुत से लोग, तो हमने सोचा आज शिवरात्रि के लिए ही हम कुछ बना लेते हैं जिससे पेट भी भरा रहे काफ़ी देर तक और अच्छा भी लगे। तो मैंने क्या किया, तीन चार आलू ले लिए थे, उनको पहले मैंने अच्छे से धो लिया था, फिर मैंने उसे छील लिया। छीलने के बाद देखिए कद्दूकस ले लिया मैंने। इसमें दो तरह के वो हैं होल, एक तरफ तो मोटे वाले, एक तरफ बारीक वाले। तो हमें मोटे वाले नहीं लेने, पतले वाले जो थोड़े मीडियम साइज है उस साइज़ से हमें इसे ऐसे लच्छे निकालने हैं इसके घिस घिस के। ये देखिए लंबे लंबे से निकलेंगे इस तरह से, हमें इस तरह से निकालने हैं। तो मैं इस तरह से ना सारे को घिस लेती हूँ। तो देखिए मेरे काफ़ी हद तक ये हो चुके हैं, थोड़ा सा और रह गया, मैं उसे भी घिस लेती हूँ। और देखिए अभी तो इसका रंग भी मटमैला सा है, तो आप सोच रहे हैं काला काला सा, तो हम क्या करेंगे इसे अभी इसे हम पानी में डाल देंगे, क्योंकि इसमें स्टार्च होता है बहुत सारा, इसका स्टार्च निकल जाएगा। ये देखिए मैंने इसको पानी में डाल दिया। इसे दो तीन वॉश अच्छे से धोना है जब तक पानी साफ़ ना हो जाए। ये देखिए पहले कितना धुंधला धुंधला सा पानी, देखिए अब इसको निकाल के मैंने दूसरी बार पानी डाल लिया। ऐसे करके ना तीन चार वॉश करना है जब तक पानी थोड़ा सा साफ़ ना दिखे। ये देखिए अब पानी काफ़ी हद तक साफ़ है, देखिए लच्छे भी बिल्कुल सफ़ेद दिख रहे हैं, देखिए, है ना। तो अब हम क्या करेंगे, इन अच्छी तरह से हाथों से निचोड़ निचोड़ के हम इसका पानी निकाल लेंगे। ये देखिए हमें इस तरह से हाथों से प्रेस करके, इतने भी ज़ोर से नहीं करना कि ये टूट जाए, मतलब बस ये प्रेस करके इसका पानी हमें निकाल लेना है। ये देखिए हम सारा पानी इस तरह से निकाल लेंगे। ये देखिए सारा पानी मैंने निकाल लिया है इसका। अब हम क्या करेंगे, एक हम ले लेंगे इसके बाद सूती कपड़ा। जब सारे निचोड़ लें, एक सूती कपड़ा ले लेंगे हम। चाहे तो आप इसे कपड़े पे ऐसे ही फैला के पंखे के नीचे रख दीजिए थोड़ी देर, या फिर आप इसे सूती कपड़े पे ऐसे फैला के और दूसरे कपड़े से इसे अच्छी तरह से दबा दबा के इसका पानी जो थोड़ा गीलापन है वो कम कर दीजिए, सुखा दीजिए। पर इतना भी नहीं सुखाना, हमें इतना सुखाना कि हम इसको हाथ छुएं गीला महसूस ना हो, पर हल्की हल्की इसमें नमी हो। तो मैं इस तरह से हाथ से दो तीन बार कर करके इसे सुखा लूँगी। देखिए अब ये मेरे पास सूखने ही वाले, मैंने एक दो बार कपड़े से इसे कर दिया है। अब मैं इसे ऐसे ही फैला के एक बार और ऐसे कपड़ा इसके ऊपर दबा लूँगी कपड़े से। देखिए मेरे सूख गए हैं। अब इतना हम क्या करते हैं, अपनी गैस की तरफ चलते हैं और कढ़ाई को हम कर देते हैं गैस पे रख के, उसमें तेल डाल के गरम। तो हमें ये इसे इतना सुखाना था कि हम इसे हाथ में लेना तो ये हाथ पे पानी भी ना आए और थोड़ा सा लगे कि सूख गया है, हमें इतना सुखाना था। और देखिए इधर मैंने तेल डाल दिया। अब तेल इसके लिए चाहिए तेज़ गरम, और तेल हमें ज़्यादा भी नहीं डालना, थोड़ा डालना है, क्योंकि जब हम ये डालेंगे ना तो देखिए इस तरह से ऊपर बबल आएंगे ये, तो जलने का डर लगता है, छींट वीट ना लग जाए, इसलिए छिटक के ये तेल। और धीरे धीरे ना ये बबल्स कम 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 होते चले जाएंगे। देखिए बबल्स कम होते चले गए है ना। अब धीरे धीरे से तेज़ फ्लेम ही रखनी है। ये ऐसे ही पलट देंगे एक दो बार हम, और ये हमारे होके दो से तीन मिनट इसे लगेंगे। ये हमारे देखिए हो चुके हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह से अब दूसरी बार भी मैं डालूंगी ना तो बबल्स एकदम ऐसे ही ऊपर आएंगे। तो हमें तेज़ ही आंच रखनी है इसके लिए। ये देखिए अब मैं इसी तरह अपने सारों को डाल लूँगी। अब ना इस टाइम पे ना मैंने इसमें एक चुटकी थोड़ा सा ना ये vrat वाला जो नमक होता है मैंने वो डाल दिया था अभी इसमें, जैसे अब फ्राई कर रही हूँ अभी डाल दूँगी मैं। अगर आप चाहे तो सारी बना कर उसके बाद डाल सकते हैं नमक, या आप इस तरह से भी डाल सकते हैं। तो मैंने ऐसे डाल दिया है, देखिए नमक डाल दिया था, सेंधा नमक vrat का जो vrat में खाया जाता है। ये देखिए मेरा ये सारा हो चुका है। अब इसके बाद मैं क्या करूँगी, मैंने मूँगफली ले ली थी थोड़ी सी, मैं मूँगफली को भी फ्राई कर लूँगी। इसके लिए अब गैस को थोड़ी सी मंदी कर दीजिए, ज़्यादा तेज़ मत करिए वरना मूँगफली जल जाएंगी। तो देखिए मेरी मूँगफली भी हो गई। अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़े से काजू। ये देखिए मैं इसमें काजू भी डाल दूँगी, काजू को भी ऐसे ही फ्राई कर लूँगी। अब ये फ्राई हो जाए निकाल लूँगी। तो मेरे पास कड़ी पत्ते थे सूखे हुए हैं, तो मैंने वो इसमें डाल दिए और दो तीन हरी मिर्च स्लिट करके डाल दी थी। ये देखिए मेरी ये नमकीन हो चुकी है, बिल्कुल क्रिस्पी है ये। अब मैं जो सब कुछ मैंने करा है वो भी डाल दूँगी मैं। और मैंने इसमें थोड़ा सा ना कद्दूकस किया हुआ जो ये गोला होता है, सूखा हुआ नारियल बोल देते हैं, वो कद्दूकस करके मैंने वो भी डाल दिया था। ये देखिए मैं सब चीज़ों को ऐसे मिला लूँगी। अगर आपको मीठा पसंद है तो थोड़ा सा आप मीठा डाल सकते हैं, या नहीं पसंद तो सिर्फ नमक नमक ही रहने दीजिए। पर मैं आधा चम्मच के करीब मैंने इसमें खांड डाल दी है। और ये देखिए हमारा हो चुका है तैयार। आप इसे vrat में आराम से खा सकते हैं, इसे काफ़ी देर तक पेट भी भरा रहेगा, आप सबको अच्छा लगेगा। बना के देखिए, खाइए और एंजॉय कीजिए। ये देखिए, धन्यवाद।